आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, तवा कुलचा नान। बहुत ही सॉफ्ट और नरम फूले फूले से बनते हैं और घर की बेसिक सी चीज़ों का इस्तेमाल करके आप इसे आसानी से बना सकते हो। बेहतरीन रेसिपी है। और तवा कुलचा नान के साथ साथ मैं आपको यहाँ पर बटर पनीर की बेहतरीन रेसिपी भी दूँगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी आपको और आपके परिवार को बहुत पसंद आएगी। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और यदि आप चैनल पर नए हो तो रेसिपी को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए बना लेते हैं। तो तवा कुलचा नान हम इंस्टेंट बना रहे हैं। इसके लिए हम एक बड़े सा बर्तन ले लेंगे या परात ले लीजिएगा, कोई भी चीज़ होगी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दो कप के बराबर मैं यहाँ पर सिंपल सा रूम टेम्परेचर वाला दूध ले रही हूँ। एक चम्मच के बराबर शुगर ले लीजिएगा। शुगर क्या करेगा, फर्मेंट करने में इसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आधा चम्मच के बराबर नमक ऐड करेंगे थोड़ा सा। अब हम यहाँ पर लेंगे इनो फ्रूट सॉल्ट। हम ना तो बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं ना यहाँ पर बेकिंग सोडा का। यदि आपके पास एक पाउच इनो फ्रूट सॉल्ट है तो उसका इस्तेमाल करते हैं। दूध के साथ इसको इनो फ्रूट सॉल्ट और शुगर से सॉल्ट हमने डाला है, बढ़िया से मिला लेता है। अब यहाँ पर दो कप मैं ले रही हूँ रिफाइंड फ्लावर यानी कि मैदा। दूध की जगह यहाँ पर आप दही का इस्तेमाल भी कर सकते हो। हम आज यहाँ पर इंस्टेंट तवा कुलचा बना रहे हैं। जब हमारे घर पे यहाँ पर दही ना हो, बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा ना हो, तब भी हम इस तरीके से बड़ी आसानी से सिंपल से घर की चीज़ों का इस्तेमाल करके तवा नान कुलचा वगैरह बना सकते हैं। तो कुल मिलाकर बात है कि रिजल्ट हमें सेम मिलेगा। आटा लगाएंगे मसल मसल के सेम तरीके से जब हम नॉर्मल आटा डेली लगाते हैं उसी तरीके से, बस यहाँ पर थोड़ा सा बटर या घी का इस्तेमाल करें ताकि जो साइड साइड से आटा चिपका होता है वो भी निकल जाए। बस मसल मसल के आटा लगाना है इसी तरीके से। घी तेल लगाने से क्या होगा, एक तो एक सॉफ्ट बना रहेगा और सूखेगा भी नहीं। मैदा का इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर तवा नान बनाने के लिए। आप चाहे तो गेहूं के आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आटा अच्छे से बढ़िया से सेट होकर लग गया है। अब हम इसको एक बर्तन में रखेंगे और ढक्कन वाले बर्तन में रखेंगे। जब तक हम यहाँ पर बटर पनीर बना रहे हैं तब तक ये भी यहाँ पर फर्मेंट हो जाएगा। और जब तक हम आगे के प्रोसेस करते हैं तब तक मैदा ऐसे रहेगा तो ये सूख जाएगा। तो थोड़ा गिल्ले टॉवल से ज़रूर से ढककर रखिएगा या फिर घी या तेल का इस्तेमाल भी ज़रूर से करें। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ, जब तक आटा रेस्ट कर रहा है। अब बनाते हैं यहाँ पर बटर पनीर। तो बटर पनीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है और इसमें लेते हैं यहाँ पर एक बड़ा सा पीस बटर का। बटर हल्का सा इसमें गर्म हो जाएगा तो हम यहाँ पर पनीर को फ्राई करेंगे।
गैस का फ्लेम हम यहाँ पर मध्यम पे रखेंगे और पनीर को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से क्या होगा, हम बटर में यहाँ पर बटर पनीर बना रहे हैं तो बटर में थोड़ा सा फ्राई करने से इसका फ्लेवर भी आएगा, साथ में इसका जो हल्का सा कच्चापन रह जाता है वो भी दूर हो जाएगा। वैसे तो आप यहाँ पर कच्चा वाला पनीर भी डाल सकते हो। यहाँ पर हमने पनीर को एक्स्ट्रा ब्राउन नहीं करना, ना तो इसमें ब्राउन कलर चाहिए, बस हल्का सा हमने इसको सौटे किया है बटर में। अब इसको निकाल इसे किसी या थाली प्लेट पे और इसको रख देते हैं साइड पे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर मैंने वही पैन लिया है। अभी हमने पनीर को जो है बटर के साथ फ्राई कराया था। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ सिंपल सा वेजिटेबल तेल। तेल को हल्का सा यहाँ पर गर्म होने देंगे। इसमें साथ में यहाँ पर थोड़ा सा बटर भी ऐड करूँगी। अब साबुत वाला जीरा डालेंगे, कुछ खड़े मसाले भी ऐड करेंगे, जैसे यहाँ पर साबुत बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का, कुछ लौंग और कुछ यहाँ पर इलायची भी। बस दो तेज़ पत्ते भी ऐसे तोड़ के डाल दीजिएगा। गैस का फ्लेम आप मध्यम पे करिएगा। मसालों को हमने बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ब्राउन नहीं करना है, ना तो इनको जलाना है। हल्का सा फ्राई होंगे तो इसका हल्का सा यहाँ पर फ्लेवर भी आएगा। जब मसाले अच्छे से भुन जाएंगे तब हम यहाँ पर डालेंगे लहसुन की कलियाँ। साबुत ही डाल रही हूँ मैं। साथ में यहाँ पर ले रही हूँ दो प्याज। इनको मैंने यहाँ पर रफली कट कर लिया था। इनका हमने कच्चापन निकालना है। प्याज और लहसुन का हल्का सा कच्चापन चला जाए, इसको भून लेंगे। साथ ही मैं इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर दो रफली कट लिए थे मैंने यहाँ पर टमाटर भी। सेम तरीके से इसको भी हम फ्राई करेंगे। टमाटर का अपना ही एक बहुत अच्छा फ्लेवर होता है, प्लस ये यहाँ पर ग्रेवी को थिकनेस भी देगा। तो मैं यहाँ पे 20 से 25 ले रही हूँ काजू। काजू से बहुत ही अच्छी ग्रेवी भी बनेगी, साथ में इसमें बहुत ही अच्छी शाइनिंग भी आएगी और फ्लेवर भी बढ़ेगा। तो एक टुकड़ा मैं बीटरूट का भी डाल रही हूँ, नमक ऐड करूँगी और स्वाद को बैलेंस करने के लिए हल्का सा यहाँ पर चीनी भी डालेंगे। दो यहाँ पर हरी मिर्च भी तोड़ के ऐसे रफली डाल देते हैं। सारे मसाले ऐड करने के बाद हम इनको फ्राई कर लेंगे बढ़िया से। टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएगा, साथ में यहाँ पर लहसुन प्याज जितने भी हमने मसाले डाले हैं सारे मसाले सॉफ्ट हो जाएंगे। बढ़िया से मिलाने के बाद हम थोड़ा सा इसको ढक कर रखेंगे ताकि एक्स्ट्रा सॉफ्ट हो जाए। ग्राइंड करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी, हमें यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं करना होगा। मसाले यहाँ पर चेक कर लेते हैं तो दिख भी रहा है टमाटर बहुत ही अच्छे से यहाँ पर मैश भी हो रहे हैं। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और इसको निकाल लेते हैं। और इसको बाद में यहाँ पर जब ये ठंडे हो जाएंगे तब हम इसको ग्राइंड करेंगे। गर्मा गर्म इसको ग्राइंड नहीं करेंगे। तो निकाल लेते हैं। मसाले बढ़िया से ठंडे हो गए। अब हम यहाँ पर लेंगे ग्राइंडिंग जार और सेम तरीके से जैसे नॉर्मल हम मसाले यहाँ पर ग्राइंड करते हैं चटनी वगैरह, उसी तरीके से इसको ग्राइंड करेंगे। मसाले ऑलरेडी यहाँ पर सॉफ्ट हैं तो इसको यहाँ पर ग्राइंड करने के लिए हमें पानी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसको कर लेते हैं ग्राइंड जब तक ये फाइन से इसकी प्योरी ना बन जाए। तो ग्रेवी के लिए हमारे यहाँ पर बढ़िया से मसाले पीस के तैयार भी हो गए हैं। बीटरूट डालने से इसका बहुत ही अच्छा कलर भी आता है। बिना एक्स्ट्रा कलर का यहाँ पर बहुत ही अच्छा इसका कलर आता है। हम बटर पनीर बना रहे हैं, इसके लिए कलर बहुत ही ज़रूरी है। तो आप एक टुकड़ा ज़रूर से यहाँ पर बीटरूट का इस्तेमाल करें।
तो अब चलते हैं गैस की तरफ। फिर से मैंने यहाँ पर गैस पर कढ़ाई ले ली है। गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई हल्की सी गर्म हो जाएगी। इसमें तेल ऐड करेंगे। वेजिटेबल तेल इस्तेमाल कर रही हूँ, चाहे तो यहाँ पर बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बटर पनीर बना रहे हैं, यदि आप ज़्यादा बटर खाना पसंद करते हो तो बटर का इस्तेमाल करें। बटर डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी बढ़ता है। जब तेल हमारा यहाँ पर गुनगुना हो और गैस का फ्लेम मध्यम पे हो तब कुछ मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसाले, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा, साथ में यहाँ पर पनीर मसाला। अब गरम मसाला भी डाल दीजिएगा, वैसे यहाँ पर ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हमने यहाँ पर काली मिर्च और लौंग का इस्तेमाल किया था तो खड़े मसाले भी डाल दिए थे। मसाले हल्के से भुन जाए तब हम यहाँ पर ग्रेवी डाल देते हैं, जो मैं यहाँ पर ग्राइंड की थी। अब जब दोनों मसालों का मिश्रण अच्छे से मिल जाए और ये अच्छे से भुन भी जाए, गैस का फ्लेम मध्यम पे करेंगे, लगातार बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे ताकि मसाले लगे ना। जब इस तरीके की कोई भी ग्रेवीदार सब्जी बनती है उसके लिए मसाले जितने अच्छे से भुनते हैं उतने यहाँ पर स्वाद भी आता है। हमने इसको बढ़िया से मिला भी लिया है। अब थोड़ी देर इसको लोग यहाँ पर ढक कर रखेंगे तो मसाले यहाँ पर ज़्यादा नहीं छिटकेंगे, थोड़े से यहाँ पर छींटे भी आ रहे हैं। एक दो मिनट बाद इसको ढक कर के यहाँ पर रखेंगे और एक दो मिनट बाद हम इसको फिर चेक करेंगे। मसाले अच्छे से यहाँ पर पक जाएंगे। खोल लेते हैं यहाँ पर ढक्कन। एक दो मिनट इसको हो गया तो ग्रेवी अच्छे से पक भी गई है। मसाले बहुत ही अच्छे से भुन भी गए हैं, इनकी बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब हम इसमें ऐड करेंगे घर की मलाई, दूध वाली मलाई जो हम निकालते हैं वही है। एक से दो चम्मच है और अच्छे से मैंने इसको फेंट लिया था। अब गैस का फ्लेम हम मध्यम पे करेंगे और इसको लगातार चलाते हैं। हमने वैसे तो काजू डाल रखे हैं, क्रीम डालने से क्या है बहुत ही अच्छी इसमें कलर भी आएगा और साथ में इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आएगा। दही का इस्तेमाल आप यहाँ पर बटर पनीर में बिल्कुल भी मत कीजिएगा, वो थोड़ा सा खट्टा भी होता है और फट भी जाएगा। तो आप इस स्टेज पर यहाँ पर गैस का फ्लेम मध्यम पे करें और गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई पे नहीं करना, नहीं तो यहाँ जो हमने मलाई वगैरह डाली है ना वो थोड़ी सी फट भी जाएगी, तो इसका ग्रेवी का चेंज भी हो सकता है कलर। बढ़िया से इसको मिला लेते हैं। ग्रेवी बहुत ही अच्छी पक भी गई है हमारी। अब हम इसमें ऐड करेंगे क्रीम को हमने मिला लिया तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर क्रश करके कसूरी मेथी भी डाल रही हूँ। कसूरी मेथी ज़रूर से डालिएगा, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है। और बढ़िया से मिलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पनीर। पनीर को हमने हल्का सा फ्राई करा था, मैंने थोड़ा सा इसमें दूध में डाल दिया था इसको। ऐसे क्या होगा, पनीर हमारी बिल्कुल भी नहीं सूखती। हमने हल्का सा सौटे से किया था इसको, ज़्यादा फ्राई नहीं किया था, बस बटर में। बटर पनीर आपने कई बार बनाया होगा, कई बार खाया होगा, एक बार इस तरीके से बना कर देखिएगा फ्रेंड, आपको और आपके परिवार को बहुत पसंद आएगी। और रेसिपी कैसी लग रही है अपना फीडबैक भी मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो हमारा यहाँ पर बटर पनीर बनके तैयार हो गया। बस थोड़ा हम इसको कवर करके रखेंगे ताकि यहाँ पर जो मसाले हैं ना पनीर के साथ अच्छे से रच बस जाए और इसकी ग्रेवी ज़्यादा पतली भी नहीं होती है।
आप चाहे तो इसको चावल के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं या नान या पराठा किसी भी चीज़ के साथ इंजॉय कर सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मैं थोड़ा सा इसको कवर करके रखूँगी और जब हम इसका ढक्कन खोलेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर हम मिलाएंगे इसमें। दो तीन मिनट बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे और ग्रेवी पक के बिल्कुल तैयार है। अब ऊपर से थोड़ा सा यहाँ पर हरा धनिया फ्लेवर देने के लिए और बस मिला लीजिएगा। और गर्मा गर्म कुलचों के साथ यहाँ पर बटर पनीर बन के तैयार है। इसका तो कहना ही क्या, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। लाजवाब सब पनीर बटर बन के तैयार हो गया है। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जहाँ पर हम कुलचा बनाकर तैयार करेंगे। आटा हमने यहाँ पर सेट होने के लिए रख दिया था और ये अच्छे से फर्मेंट हुआ कि नहीं देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। इसका कवर हटाएंगे तो देखिए ये साइज में भी डबल हो गया फूल के, यानी कि ये फर्मेंट हो चुका है। इसमें खमीर बहुत ही अच्छे से आ रखा है। बस थोड़ा सा आप फिर से इसमें पंच मार दीजिएगा और फिर से अच्छे से इसको मसल दीजिएगा। आटा को मैंने यहाँ पर दोबारा से सेट कर लिया। चलते हैं तो बेलने की तैयारी करते हैं। यहाँ पर आप तो चकले पे या किसी खुली जगह पे थोड़ा सा यहाँ पर सूखा मैदा डस्ट कर दीजिएगा। अब उठाते हैं यहाँ पर लोई, और जिस भी साइज़ की यहाँ पर आपको कुलचा नान चाहिए उसके हिसाब से आप छोटी बड़ी लोई तोड़ दीजिएगा। सूखा आटा भी लगाएंगे यहाँ पर और थोड़ा सा आप बेलन से भी लगा लीजिएगा, थोड़ा सा इस तरीके से आप लोई पे भी लगा लीजिए। हल्के हाथों से यहाँ पर जहाँ तक मिल रहा है उसे गोल एक रोटी बेलेंगे। अब हम यहाँ पर पनीर कुलचा बना रहे हैं तो पनीर थोड़ा सा यहाँ पर ग्रेट करेंगे। कोई सा भी पनीर का इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने कुछ पीस यहाँ पर पनीर के लिए हैं और इस तरीके से आप ग्रेट कर लीजिएगा ऊपर से। अब जितना स्टफ आपको चाहिए उसके हिसाब से आप यहाँ पर पनीर ग्रेट कर लीजिएगा। ऊपर से मैं थोड़ा सा पहले इसको फैला लेते हैं और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे यहाँ पर रेड चिली फ्लेक्स। यदि आपको पसंद है तो ज़रूर से डालिएगा। ये कलर भी बहुत अच्छा देता है, दिखने में भी अच्छा लगता है और इसका स्वाद भी आता है। फोल्ड कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको चाकू से कट करेंगे। अब जो हमने यहाँ पर बड़ा सा कुलचा बनाया था ये, इसके अंदर हमने स्टफिंग पहले से भर रखी है, तो इस तरीके से हम कट करेंगे और इसको पराठे की शेप देंगे। क्योंकि आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है हमारा और ये बहुत आसानी से इसमें बॉन्डिंग भी आ जाएगी। पनीर अच्छे से पहले हम अंदर कर लेंगे और सेम तरीके से हम दोनों कुलचों को इस तरीके से ज्वाइंट करेंगे। आसानी भी हो जाती है। जो भी आपको कुलचा अच्छा लगे आप उसको बना लीजिएगा। अब हल्के हाथों से हम बेलन चलाएंगे नॉर्मली, और यदि आपको थोड़ा सा चिपक रहा है आटा तो थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर दीजिएगा। कुलचे बन के तैयार हो गए। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा यहाँ पर दूध ले लिया है, थोड़ा सा बटर मिला लिया है। और जो हमारे कुलचे हैं ना उसमें बराबर से लगा लेंगे। आप चाहे तो पानी का इस्तेमाल कर दीजिएगा। ऐसे क्या होगा, कुलचे में बहुत ही अच्छी शाइनिंग भी आएगी और बहुत अच्छा स्वाद भी बढ़ेगा बटर से। तो बटर हमने यहाँ पर पनीर बना रखा है, साथ में यहाँ पर बटर।
कुलचे भी बन रहे तो ऊपर से धनिया की पत्ती डाल देंगे। हल्की हल्की सी जो हमने पत्ती पत्तियों का इस्तेमाल किया है, इसमें रोट वगैरह का इस्तेमाल नहीं होता है। ऊपर से कलौंजी या फिर काले वाले तिल होंगे, उसका इस्तेमाल करें। थोड़ा थोड़ा इसको ऐड करेंगे चारों कोनों से। ऊपर से ना स्पैचुला से इस तरीके से आप थोड़ा सा हल्का हल्का दबा दीजिएगा तो हमारे यहाँ पर ये नान बन के तैयार हो गए हैं, या कुलचा कह लीजिएगा। अब मैं दूसरा वाला यहाँ पर कुलचा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अब हम गोल वाला कुलचा बनाएंगे सेम तरीके से स्टफिंग वाला। तो हम इसको दूसरे हिसाब से बनाएंगे। जितनी बड़ी लोई चाहिए उसके हिसाब से हम यहाँ पर लोई तलेंगे, छोटी बड़ी। और ये फूल के यहाँ पर डबल हो जाते हैं, फूल भी जाते हैं कभी कभार तो। बस हल्का सा यहाँ पर हम आटा डस्ट करेंगे, बस दबाते हुए थोड़ा सा फैला लेंगे क्योंकि आटा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। अब हमने जो यहाँ पर पनीर लिए थे ना, यह आसानी से एकदम से मैश हो जाता है। आप चाहे तो पहले से कद्दूकस करके रख दीजिएगा। अब जितना आपको यहाँ पर स्टफिंग चाहिए पनीर की उसके हिसाब से ऊपर से यहाँ पर रेड चिली फ्लेक्स हमने डाले हैं। पहले वाले कुलचे में सेम तरीके से इसमें भी डालेंगे। अब इसको बंद कर देंगे, जैसे हम नॉर्मल पराठे या आलू वगैरह के पराठे भरते हैं उसी तरीके से। मैं यहाँ पर दो तरह के कुलचे की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो आपको जो भी पसंद है उसकी साइज से आप बना सकते हो। सूखा आटा डस्ट करेंगे। अब पहले हल्के हाथों से यहाँ पर इस तरीके से फैला लेंगे ताकि जो हमारा यहाँ पर स्टफिंग भरी हमने पनीर वाली वो पूरी कोने कोने में चली जाए। आलू का पराठा हो भी किसी भी तरीके का, हल्का सा यहाँ पर हाथों से दबाव रखते हुए बस सेम तरीके से हम यहाँ पर बटर और ये जो हमने दूध का मिश्रण बनाया था, घोल बनाया था, चाहे तो आप पानी का यहाँ पर इस्तेमाल करें और हल्का हल्का लगा लेंगे। इस पर भी हम बटर और दूध का थोड़ा सा मिश्रण लगा लेंगे। ऊपर से धनिया की पत्ती लगा लीजिएगा और फिर से यहाँ पर कलौंजी या फिर तिल के दाने कुछ डाल सकते हो। या फिर कसूरी मेथी भी थोड़ा सा यहाँ पर क्रश करके ऐड कर सकते हैं। जब हम यहाँ पर कुलचे को सेकेंगे तब इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आपको जो भी पसंद है आप उसको ऐड कर दीजिएगा। कुलचे हमारे बन के तैयार हो गए हैं। ऊपर से स्पैचुला से थोड़ा सा इस तरीके से आप दबा दीजिएगा। और अब चलते हैं गैस की तरफ। कुलचे सारे बन के तैयार हो गए हैं। तो गैस पर मैं मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, नॉन स्टिक पैन। आप चाहे तो कोई सा भी तवे पे आसानी से इसको बना सकते हो। कढ़ाई हो या प्रेशर कुकर हो, किसी भी सहायता से आप यहाँ पर कुलचे या नान आसानी से बना सकते हो। गैस का फ्लेम मध्यम पे कर देंगे और इसको सिकने देंगे एक से दो मिनट। हम यहाँ पर ढक्कन भी लगा लेंगे। ढक्कन रखने से एक तो सॉफ्ट बनेगा, बहुत ही ज़्यादा फूलता भी है। तो हम थोड़ा सा कवर करेंगे और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा और पकेगा भी, अंदर तक पकने में भी थोड़ी सी हेल्प भी हो जाएगी। बस गैस का फ्लेम आप यहाँ पर मध्यम पे रखें और धीरे धीरे इसको पकाते रहेंगे। एक दो मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। अब चाहिए तो यहाँ पर आप स्पैचुला की सहायता से यहाँ पर इसको पलटा सकते हो। मैं पैनी की सहायता से इसको इस तरीके से टॉस कर लेती हूँ और कुलचा बनके तैयार हो गया है। एक तरफ तो बहुत ही अच्छे से सिक भी गया है। एक से दो मिनट, एक से दो मिनट हम इधर भी रखेंगे थोड़ा सा कवर करके।
पहला बटर पनीर कुलचा हमारा बनके अच्छे से सिक के तैयार हो गया है। अब इसको हम थाली या प्लेट पे निकाल सकते हैं। तो देखिए, बहुत ही अच्छा इसका कलर भी आया है और पैन हमारा गर्म है तो इसमें दूसरा वाला कुलचा भी डाल देते हैं और गैस का फ्लेम कर देते हैं मध्यम, थोड़ा सा कवर कर लेंगे और एक से दो मिनट बाद हम इसको भी सेम तरीके से पलटा लेंगे। ऐसे करने से इसकी स्टीम भी बनेगी और इसमें पकने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अरे ब्रेड की तरह भांति यहाँ पर अच्छे से अंदर तक सिकेगा भी और प्लस यहाँ पर स्पॉन्ज भी बनेगा। तो बटर पनीर कुलचा बन के हो गए हमारे सारे तैयार। इसी तरीके से हम सारे कुलचे बना सकते हैं। तो पनीर तो हमारा पहले ही बन के तैयार हो गया था, बटर पनीर, और यहाँ पर हमने कुलचे भी बना के तैयार कर दिए। तो आप इन्हें गर्मा गर्म सर्व करें और रेसिपी को एंजॉय करें। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो अंदर से दिख रहा होगा आपको ये पनीर कुलचा बन के बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट से तैयार हो गया है। तो मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.